अब हम जानेंगे कि किस तरह से हमारी reading list में हम बुक्स ऐड कर सकते हैं। इसके लिए हमें titles नाम की इस लिंक पर क्लिक करना होगा। इस पर क्लिक करते ही आपके पास जो ऑप्शन आता है, यहाँ कुछ बटन्स आपको नजर आएँगे, जिसमें एक बटन है जिसका नाम है ऐड बुक्स। आपको इस बटन को सिलेक्ट करना है या आपको उस पर एंटर करना है। इसे सिलेक्ट करते ही book search for reading list नाम का एक छोटा विंडो आपको नजर आएगा, जहाँ आपको सर्च एडिट बॉक्स नजर आएगा। आपको जो भी बुक असाइन करनी है, आप उस बुक का नाम टाइप करें और सर्च बटन पर क्लिक करें। जब आपको वो बुक नज़र आ जाती है, तब उस बुक के सामने एक चेक बॉक्स है, आप उसे चेक करिए। इसके बाद अगर आपको कुछ और बुक ऐड करने हैं तो नीचे जो बटन दी गई है सेव एंड ऐड मोर, आप उसे सिलेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको बस यही बुक सिलेक्ट करनी है, तब आप सेव एंड क्लोज बटन को इस्तेमाल कर सकते हैं। Save and add more button आप सिलेक्ट करते ही आपको दोबारा से सर्च ऑप्शन नजर आएगा। इसमें से आप जिस तरह से मैंने यहाँ टेन महाराष्ट्र बोर्ड सेलेक्ट किया है और इसे मैं सर्च कर रही हूँ। बुक्स की लिस्ट नीचे आने के बाद आप उनके सामने दिए गए बुक के नाम के सामने दिए गए चेक बॉक्स पर आप क्लिक करें। जो जो बुक आपको सिलेक्ट करनी है reading list में आपको ऐड करनी है, उन बुक्स को आप सिलेक्ट करने के बाद में नीचे सेव एंड क्लोज बटन है, उस बटन को आप सिलेक्ट कर लीजिए। इस तरह से आप बुक ऐड कर सकते हैं आपकी reading list में। धन्यवाद।